नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, एक कहावत तो आपने सुना ही होगा कि अधूरा ज्ञान बहुत ही घातक होता है। दोस्तों, इस घर मालिक के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। उनके मेहनत से कमाए गए पैसों को मिस्त्री और ठेकेदार किस तरह से दोस्तों बर्बाद कर रहे हैं, आप इस छोटे से वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। दोस्तों, ये घर बनाया जा रहा है बाकायदा। दोस्तों, घर की मिट्टी ना धंसे इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बगल में बाकायदा एक बाउंड्री वॉल भी दिया गया है। बाउंड्री वॉल में देख सकते हैं पिलर भी दिया गया है, बीम भी दिया गया है। लेकिन दोस्तों जहाँ पे ये बीम की देख सकते हैं दोस्तों, ये बीम जहाँ पे होना चाहिए बाहरी दीवार है और ये घर का एक्चुअल दीवार है, ठीक है। और ये घर का इस तरह से दोस्तों बनावट है और उससे दोस्तों देख सकते हैं कि तीन फीट बाहर में एक बाउंड्री वॉल दिया गया है। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं कि मिट्टी दोस्तों भरा गया है, ये नया भर्ती मिट्टी है, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पे बाहरी दीवार में जो आपका बाउंड्री वॉल है दोस्तों, उसमें भी जो बीम दिया गया है वो ज़मीन से लगभग लगभग एक फीट की ऊंचाई पे दिया गया है, जबकि एक्चुअल में इस बीम को ग्राउंड पे। क्योंकि दोस्तों आने वाले दिन में अभी देख सकते हैं मिट्टी का लोड रहेगा, साथ ही साथ दोस्तों जो मिट्टी भरा गया है और आप देख सकते हैं जो मिट्टी है दोस्तों वो बिल्कुल गीला है, ठीक है, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है। तो ईंट अपने ही लोड से दोस्तों नीचे इस बाउंड्री को दबाएगा, तो जहाँ तक टाई बीम दिया गया है वहाँ तक का ईंट तो सुरक्षित रहेगा दोस्तों, लेकिन उससे नीचे जो एक फीट का ब्रिक वर्क है वो बिल्कुल आज न कल उसको धंसना ही धंसना है, इसकी गारंटी तो मैं ले रहा हूं दोस्तों। अब चलिए अब बात कर लेते हैं आखिरकार ये जो घर बनाया जा रहा है दोस्तों, ग्राउंड बीम देख सकते हैं वहाँ भी ये बाउंड्री तो मान लीजिए चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये गिर भी जाता है फिर दोबारा बना सकते हैं, कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो एक्चुअल में जो घर का दीवार है दोस्तों, जो घर का टाई बीम है उसको भी देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे आठ से दस इंच वो गैप ले लिया है, मतलब मिट्टी से ऊपर वो एक्चुअल में जो बीम है वो हो गया है। पहला गलती, मिट्टी भरने का सही तरीका इन्होंने नहीं अपनाया है, ठीक है। दूसरा गलती, कैलकुलेशन में इन्होंने मिस्टेक किया है कि जहां पे ग्राउंड बीम होना चाहिए था, मैं हमेशा से कहता हूं कि मिट्टी भरते समय दोस्तों हमेशा से 10 इंच से ज़्यादा मिट्टी एक बार में आपको नहीं भरना। इन्होंने क्या किया, भरपूर मिट्टी भर दिया है, पानी आया है दोस्तों, बरसात का सीजन है, आप देख सकते हैं कि मिट्टी एकाएक दोस्तों बैठ गया है, लगभग लगभग 10 इंच 11 इंच का यहाँ पे गैप आपको देखने को मिल रहा है। जबकि ये ग्राउंड बीम दोस्तों, ग्राउंड यानी कि ज़मीन सॉइल से मिट्टी से कम से कम छः इंच नीचे देना चाहिए, ताकि थोड़ा बहुत मिट्टी धंसता भी है दोस्तों फिर भी नीचे में गैप क्रिएट ना हो। चूँकि ये गैप बहुत खतरनाक है दोस्तों, अगर ये गैप अभी हो गया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चूँकि अभी इनके पास समय है।
अगर दोस्तों यही सोचिए कि ये घर बन गया रहता, आप देख सकते हैं पाँच छः महीना से यहाँ पे काम बंद है, ठीक है, घास वगैरह आ गए हैं, पाँच छः महीना से काम बंद है। अगर दोस्तों ये काम रेगुलर चल रहा होता तो आप समझ सकते हैं कि अब तक इनका कास्टिंग वगैरह हो गया रहता, छत की ढलाई वगैरह हो गई रहती, ठीक है। और दोस्तों अगर आपने फ्लोरिंग वगैरह करा लिया है, टाइलिंग वगैरह करा लिया है दोस्तों, ठीक है, मतलब कि फर्श वगैरह बना लिया, उसमें टाइल्स वगैरह बना लिए हैं, फिर इस तरीके से मिट्टी धंसने का जो संख्या है बहुत सारे घरों में देखा गया, बहुत संख्या में दोस्तों इस तरीके के केस आते हैं। तो अब क्या होता है दोस्तों कि आपको टाइल्स और साथ ही साथ मिट्टी के बीच में एक एयर गैप बन जाता है। जब पैर रखेंगे टाइल्स पे, टाइल्स फूटता भी है, ठीक है, बहुत से लोग इसको एक्सपीरियंस भी किए होंगे। तो यही कारण है। और फिर से आपको उस केस में फ्लोरिंग यानी कि जो घर का फर्श है दोस्तों उसको फिर से उखाड़ करके फिर से टाइलिंग करवाना पड़ता है। तो समझ सकते हैं लाखों का नुकसान किस तरह से दोस्तों एक झटके में बस एक कैलकुलेशन गलती हुआ। और ये घर के चारों साइड जितने भी दोस्तों बीम दिए गए हैं, चूँकि मिट्टी हर जगह भरा गया है और हर जगह दोस्तों उसी रेशियो से मिट्टी क्या हुआ है कि नीचे सेटल डाउन भी हुआ है। इसीलिए कहता हूँ 10 इंच से ज़्यादा मिट्टी आपको नहीं भरना चाहिए। जब भी घर बनाना स्टार्ट करें, ग्राउंड बीम जो ज़मीन लेवल है उससे कम से कम दोस्तों आप जो है वो छः इंच नीचे से ग्राउंड बीम देना स्टार्ट करें। ये दो चीज़ अगर आप गांठ बांध लेंगे दोस्तों, यकीन मानिए मिट्टी धंसने वाला समस्या आपको पूरी ज़िंदगी में कभी भी कहीं भी परेशान नहीं करने वाला है। और जो मिस्त्री है, ठेकेदार है, जिनको कुछ बहुत नॉलेज है, अच्छी बात है, जानकारी है, लेकिन दोस्तों आपको जब तक पूरी जानकारी नहीं होती है घर बनाने संबंधित, आप कृपया करके कॉन्ट्रैक्ट ना लें। किसी के अंडर में रह करके दो पैसा कम कमाए दोस्तों, लेकिन पहले काम को सीखे और उसके बाद काम को आप अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। फिर मिलते हैं, नमस्कार।